हेलो दोस्तों, Investing with Prem चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के दिन मैं आपके लिए जो है दो ऐसी कंपनियां लेकर आया हूं जो कि अपने अपने फील्ड में बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं और अभी के टाइम पे जो ठीक ठाक रेट पे इस टाइम पे मिल रही हैं। और इनमें क्या है, इनमें प्रमोटर भी जो अच्छी क्वांटिटी में बने हुए हैं, प्लस ये दोनों ही कंपनी में जो प्रमोटर हैं वो अपना स्टेक भी जो है वो बढ़ाते जा रहे हैं धीरे धीरे। और इसमें जो एक कंपनी है वो मैं जो है सोलर से रिलेटेड है, जो कि सोलर के फील्ड में भी काम कर कर रही है और उसके साथ साथ जो है हमारा जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है, जो हमारा ईवी है, उसके लिए जो है चार्जर्स जो है वो भी मैन्युफैक्चर करती है। और अभी इस कंपनी की जो है लेटेस्ट अभी आज इकतीस तारीख है, कल तीस तारीख को ही इसने एक रिलीज़ किया था, प्रेस रिलीज़ किया था, जिसमें इसने बताया था कि इसको जो है अभी अभी जो है 120 करोड़ का जो है डीसी चार्जर्स बनाने के लिए जो है एक ऑर्डर मिला हुआ है बीपीसीएल की तरफ से। तो इस कंपनी में जो है जब से ये आया उसके बाद ये अपर पे अपर मार रही है। तो ये देखिए इसका जो डिमांड आने वाले टाइम में जो है बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है, डिमांड जो है इसकी बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि इसका जो है आने वाले टाइम में जो है बहुत ज़्यादा इस चीज़ पर फोकस होने वाला है, जैसे कि हमारा रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड जो भी है, क्योंकि ये जो है ईवी चार्जर भी बना रही है, साथ साथ ये जो सोलर के लिए प्रोडक्ट बनाती है, तो इसका काम ही यही है। और ये इसकी डिमांड जो है आने वाले पंद्रह बीस सालों के लिए इतनी ज़्यादा रहेगी कि इसमें अगर आप इन्वेस्टेड रहते तो आपकी जो वेल्थ है वो कई गुना तक बन सकती है। और दूसरी जो कंपनी मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो कंपनी जो है हमारी आती है, वो हमारी आती है आईटी से, ठीक है, वो हमारी आती है आईटी सेक्टर की। और ये कंपनी बहुत ही अच्छी है, इसने भी जो अपने इन्वेस्टर को बहुत ज़्यादा अच्छे रिटर्न दिए हुए हैं, ठीक है। तो इन दोनों कंपनी में आपके साथ डिस्कस करूंगा एक एक करके और पूरी डिटेल डिस्कस करूंगा इनकी। इनको जो आप वीडियो को जो है आप शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखिएगा ताकि आपसे जो है कोई भी पॉइंट जो है वो मिस ना होने पाए, ठीक है ना। तो चलिए फिर इनको हम शुरू करते हैं। लेकिन अगर अब तक आपने इस चैनल को जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे हिट करें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोज़ के जो है नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए फिर अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की जो हमारी पहली कंपनी है, इस कंपनी का जो आप प्राइस देख सकते हैं इस टाइम जो है नब्बे रुपये साठ पैसे पर ट्रेड कर रही है। और आज के दिन इसने जो है अपर सर्किट हिट किया हुआ है और इसने जो है लगभग पाँच परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न बना के दिए हैं एक दिन में। एक महीने में जो है इसका जो है चौदह परसेंट का पॉजिटिव के रिटर्न है। एक साल का रिटर्न आप देख सकते हैं इसका जो है दो सौ सत्तर परसेंट का पॉजिटिव का रिटर्न, यानी एक साल में जो है साढ़े साढ़े तीन गुना से ज़्यादा इसने पैसा बना दिया इन्वेस्टर का। और पाँच साल का आप रिटर्न यहाँ पे देख सकते हैं जो कि कितना है, तीन हज़ार आठ सौ उनतालीस परसेंट का जो है पॉजिटिव का रिटर्न है। यानी कि किसी ने भी पाँच साल पहले अगर एक लाख इसमें लगाया होता तो उसका वो एक लाख आज जो है थर्टी नाइन लाख में जो है कन्वर्ट हो चुका होता सिर्फ पाँच साल के अंदर अंदर। तो आप ये देख सकते हैं कितना ज़्यादा इसने वेल्थ बना के दिए हैं। और ऑल टाइम का इसका जो है दो दो हज़ार सात सौ ग्यारह परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न इसने बना के दिए हुए हैं। तो कंपनी ने जो है रिटर्न बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनाए हैं। और यहाँ पे जो आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे आप डेट नोट कर सकते हैं जो कि है तीस जनवरी 2024 की जो डेट है ये देख सकते हैं। इस तारीख पे इसने जो एक प्रेस रिलीज जो है ये किया था, जिसमें आप देख सकते हैं इसने बताया था कि इसको जो है एक जो है 120 करोड़ का जो है एक ऑर्डर मिला हुआ है, ठीक है, जो कि किसकी तरफ से मिला है, जो कि भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ यानी बीपीसीएल की तरफ से मिला हुआ है, जिसमें ये सप्लाई और इंस्टॉल करेगा 1800 फास्ट ईवी चार्जर्स को, यानी कि ये जो ईवी चार्जर्स बनाने इसने 1800 डीसी जो फास्ट ईवी चार्जर्स है ये इसने जो है सप्लाई भी करना है, प्लस इसने इंस्टॉल भी करना है। तो इसका इसने जो है ऑर्डर अभी मिला हुआ है, तो इसके ऑर्डर से जो है इसके प्राइस में अपर पे अपर अभी लग रहे हैं। और ये जो कंपनी है, ये कंपनी जो है हाई एंड solar प्रोडक्ट जो है वो मैन्युफैक्चर करती है और उसके साथ साथ जो है ईवी चार्जर्स भी जो है ये बनाती है। और इसने जो है अभी डेवलप किया है high ultra fast DC chargers जो है इसने जो है डेवलप किया हुआ है और होम एसी चार्जर भी जो है इसने डेवलप किया हुआ है। और ये जो हमारे इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए जो है यूज़ किए जाते हैं। और इस कंपनी ने जो है ऑल मार्केटिंग कंपनीज़ के साथ जो है कोलेब्रेशन करके 2400 ईवी चार्जर्स जो है ये इंस्टॉल कर चुकी है। और इस कंपनी का जो है प्रोडक्ट प्रोफाइल भी आप देख सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन जो है इस पे काम करती है, जहाँ पे ये इलेक्ट्रिक ईवी चार्जर जो है बनाती है। उसके साथ साथ ये एसी चार्जर भी बनाती है और डीसी चार्जर भी बनाती है। solar प्रोडक्ट में आप देख सकते हैं जिसमें ये solar इन्वर्टर मैन्युफैक्चर करती है, solar panel को बनाती है, solar की में यूज़ की जाने वाली जो बैटरीज़ है वो बनाती हैं, सर्वो पोर्ट को मैन्युफैक्चर करती है और एस एम यू को जो है ये बनाती है। और पावर एंड ब्रेकअप में आप देख सकते हैं जिसमें क्या क्या मैन्युफैक्चर कर, जिसमें ये बैटरी मैन्युफैक्चर करती है, सर्वो स्टेबलाइजर जो है ये मैन्युफैक्चर करती है। और ये कंपनी जो है एलईडीज़ भी जो मैन्युफैक्चर करती है, जो कि हमारा डोमेस्टिक एलईडीज़ आ गई और कमर्शियल एलईडीज़ आ गई, ये हमारी जो है solar panel पे ही काम करने वाली होती हैं जो ये मैन्युफैक्चर करते हैं। और इसके साथ साथ ये ऑक्सीजन कंसनट्रेटर भी जो है ये बनाते हैं, जो कि हमारा ऑक्सीजन कंसनट्रेटर फाइव लीटर में है एंड ऑक्सीजन कंसनट्रेटर जो है ये टेन लीटर में ये भी ये जो है बनाती है। और ये जो है यूवीसी भी जो बनाती है, ये एक टाइप के जो होते हैं लैंप होते हैं जो कि हमारे जो है मेडिकल के फील्ड में यूज़ किए जाते हैं। इनसे इनसे क्या होता है कि अल्ट्रावायलेट जो होती है वेव जो होती है वो निकलती है, जिससे क्या होता है हमारे जो अल्ट्रा जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको जो है न्यूट्रलाइज करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। और ये अलग अलग वाटेज के हैं, जैसे ये सिक्स what में भी बनाती है, ये इसको थर्टी सिक्स what में बनाती है, थर्टी एट what में, तो ऐसे ये काफ़ी हैं जिसमें ये देख सकते हैं आप जो कि हमारा कहाँ का यूज़ किया जाता है, जैसे यूवी स्टेरिलाइजेशन में, बॉक्स विद चार्जर्स में, यूवीसी जो कार इंटेलिजेंट सैनिटाइज़र के रूप में यूज़ किया जाता है, कार एयर सैनिटाइज़र के रूप में, ठीक है, यूवी एयर पर प्योरीफायर के रूप में, तो इसका यूज़ भी काफ़ी जगह पे होता है। और ये कंपनी जो है सॉल्यूशन प्रोवाइडर भी है, जिसमें ये सॉल्यूशन जो है ऑफर करती है, जो कि जिसमें ये क्या करती है, ये कंप्लीट जो है रेजिडेंशियल और कमर्शियल का जो है solar सॉल्यूशन जो है प्रोवाइड कराती है, जो कि solar पावर के लिए प्रोजेक्ट में होता है, जिसमें ये उसकी इंजीनियरिंग हो गई, प्रोक्योरमेंट हो गया, कंस्ट्रक्शन हो गया और कमीशनिंग का जो ये काम देखती है, जिसमें ये तीन पार्ट में होता है, जो कि ऑन ग्रिड solar system हो गया, ऑफ ग्रिड solar system हो गया या हाइब्रिड solar system हो गया, ये तीनों टाइप का ये करती है। और कंपनी के पास जो प्रोजेक्ट कौन कौन से वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी बताया था, इसको जो बीपीसीएल की तरफ से जो एक ऑर्डर मिला था जो कि 120 करोड़ रुपीज़ का था, जिसमें कि इसको क्या करने हैं, 600 इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जर जो है वो डिफरेंट डिफरेंट रिटेल लोकेशन पे लगाने हैं जो कि बीपीसीएल के हैं, ठीक है, वहाँ पे ये डिलीवर्ड करेगी उन चीज़ को। और इस कंपनी को जो है एक और जो है प्रोजेक्ट है वो भी आप देख सकते हैं, जो कि Shivalik micro grid power station पे है। और ये कहाँ है, ये मालवीय नगर में है। इसमें क्या कर रही है, ये एक प्रोजेक्ट के तहत काम कर रही है जो कि Indo German solar partnership project है। इसमें इसको क्या काम करना है, यह एक जो है स्मार्ट ग्रिड सिस्टम जो है एक लगाएगी वहाँ पर, जिससे क्या होगा कि वहाँ से जो कार्बन डाइऑक्साइड जो एमिशन हो रहा था वो क्या हो जाएगा, वो रिड्यूस होगा। कितना, 115 टन पर ईयर के हिसाब से जो है ये रिड्यूस कर देगी उसके एमिशन को कार्बन डाइऑक्साइड के। और इसके बाद जो है एक और जो है प्रोजेक्ट है जो कि आप देख सकते हैं, जो कि कहाँ हल्दिया में है, जो कि 500 किलो वाट पावर का है, जो कि solar पीवी का है, जिसमें ये क्या करा रही है, ये 500 किलो वोल्ट का कैपेसिटी का जो solar पीवी प्रोजेक्ट जो कर रही है, जो कि हल्दिया वेस्ट बंगाल में है, ये भी इसके पास है। इसके साथ साथ इसके पास जो है बीपीसीएल का जो है, बीपीसीएल का भी है, जो कि मुंबई महाराष्ट्र में, जिसमें जिसमें ये कंपनी जो है 500 किलो वोल्ट का जो है solar पीवी प्रोजेक्ट वहाँ पे भी लगा रही है। और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के लिए भी इसने जो है एक प्रोजेक्ट किया हुआ है, जिसमें इसने कहाँ किया है, ये कोची में किया हुआ है, जिसमें इसने जो है twenty four into seven solar powered fuel retail station जो है इसने ये वहाँ पे लगाया है। और इस कंपनी ने जो है अपने बिजनेस को जो है इंडिया ही तक नहीं रखा है, बल्कि इसने ये अपना बिजनेस जो है 2023 में ही जो है एक्सपेंड किया है, जो कि मिडल ईस्ट और अफ्री अफ्रीका तक जो है इसने ये पहुँचा दिया, जिसमें ये ईवी चार्जर बिजनेस जो है वहाँ पर भी जो है बढ़ा रही है अपना। और कंपनी जो है वो जर्मनी में भी जो है एक अपना जो है portable solar system PV port जो है वो लगा रही है, जो कि जर्मनी के बर्लिन में भी है। और इस कंपनी के जो है क्लाइंट भी आप देख सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं जैसे आईओसी हो गया, बीपीसीएल हो गया, ठीक है, आईएचबी हो गया, नारायण एनर्जी हो गया, डेलमर हो गया, ठीक है, जेनपैक्ट हो गया, एचपीसीएल हो गया, गेल हो गया, एयूएसएफबी हो गया, बिरला सॉफ्ट हो गया, हिंदुस्तान कॉपर हो गया, ये सारे जो इसकी क्लाइंट लिस्ट में शामिल हैं। और कंपनी की जो प्रोडक्शन यूनिट है वो भी आप देख सकते हैं कहाँ ये कंपनी जो होता है बे, बेसिकली जो है न्यू दिल्ली से है, लेकिन इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग जो यूनिट है वो सोनीपत हरियाणा में है, जहाँ से ये प्रोडक्शन करती है एलईडी लाइटनिंग का, ठीक है, यूपीएस सिस्टम्स हो गए, इन्वर्टर्स हो गए और बैटरीज हो गए, ये सारा जो है ये वहाँ से करती है। इस कंपनी के पास जो कुछ अपकमिंग जो है प्रोजेक्ट्स भी हैं, जिसमें इस कंपनी ने जो है एमओयू जो है वो साइन किया है गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश के साथ, जिसमें ये क्या कर रही है, ईवी चार्जर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो है एक इस्टेब्लिश करने वाली है उत्तर प्रदेश में, जिसमें ये क्या करेगी, ये खुद भी जो है लगभग 300 करोड़ जो इसमें इन्वेस्ट करने वाली है, जिससे क्या करेगी ये एक साल में जो है लगभग दस हज़ार D C E V fast charger जो है ये प्रोड्यूस करेगी वहाँ से, यानी कि ईवी फास्ट चार्जर्स का जो है मैन्युफैक्चरिंग करेगी वहाँ पे। और ये जो है इसका जो प्रोजेक्ट है ये इस जो ऑपरेशन में कब तक आने वाला है, ये जो है क्वार्टर फर्स्ट 2025 तक ये स्टार्ट हो जाएगा। और इसकी जो ऑर्डर बुक भी देख सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसको जो है 22 नवंबर 2023 को जो है ऑर्डर मिला हुआ है बीपीसीएल की तरफ से, जिसमें ये क्या कर रही है, दो हज़ार छः सौ उनचास ए सी ई वी चार्जर्स का जो है इसको ऑर्डर मिला था। ये इसने जो मैन्युफैक्चर करके इनको देने हैं, ठीक है। ये ऑर्डर इसको जो मिला था नवंबर में, ठीक है। और अभी जनवरी में अभी जो मैंने बताया था आपको स्टार्टिंग में, वो एक जो है 120 करोड़ का इसको जो है ऑर्डर मिला, जिसमें ये डीसी चार्जर बना के देगी, ठीक है। वो ऑर्डर इसका अलग है। तो इसको जो है बड़े बड़े ऑर्डर जो है लगातार इसको जो है मिलते जा रहे हैं। और इनका जो रेवेन्यू ब्रेकअप भी आप देख सकते हैं, जिसमें इसका जो फाइनेंशियल ईयर 2023 के हिसाब से है, जिसमें मैन्युफैक्चर्ड एंड ट्रेडिंग सेल्स से इसका जो 97% जनरेट होता है रेवेन्यू, और बाकी का सेल ऑफ सर्विस से 3% का इसको जनरेट होता है। और इस कंपनी की जो है ग्रोथ भी आप देख सकते हैं, ये हाई ग्रोथ की कैटेगरी में आती है ये कंपनी, जिसमें आप इसका देख सकते हैं कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखिए 10 साल की जो 25% से बढ़ रही है, 5 साल की 17% से बढ़ रही है, 3 साल की 43% से बढ़ रही है, जबकि टी टाइम की देख लीजिए 104% के हिसाब से बढ़ रही है। बहुत ही ज़्यादा अच्छे नंबर है, ठीक है। और वहीं इसका जो प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं आप, जो कि 10 साल का इकतालीस परसेंट से बढ़ रहा है, जबकि 5 साल का 22% से, 3 साल का 130% से, और टी टेम का देखिए 403% से बढ़ रहा है। और वहीं इसका जो है स्टॉक प्राइस सी ए जी आर भी देख सकते हैं, जो कि देखिए कंटिन्यू जो है वो ग्रो करता जा रहा है। और इस कंपनी की जो है सेल्स भी आप देख सकते हैं, जो कि कंटिन्यूसली ग्रो होती जा रही है, जो कि 34 करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज 311 करोड़ तक इसकी सेल्स जो है वो पहुंच चुकी है। और इसका जो नेट प्रॉफिट है वो भी आप देख सकते हैं, जहां पहले इसका जो नेट प्रॉफिट है 1 करोड़ का हुआ करता था, वहीं आज जो इसको जो है 16 करोड़ का प्रॉफिट होने लगा है। और इस कंपनी के जो फंडामेंटल भी आप देख सकते हैं, जिसमें इसका जो मार्केट कैप है मात्र 1927 करोड़ का इसका मार्केट कैप है, यानी कि 2000 तक होने वाला है इसका जो मार्केट कैप, ठीक है। इसका जो करंट प्राइस है वो नब्बे रुपये छः साठ पैसा चल रहा है। इसका जो हाई बना है वो बना है 100 रुपये और लो इसका जो है सोलह रुपये पाँच पैसे इसका बना हुआ है। स्टॉक का जो पी है वो चल रहा है इस टाइम पे 117, ठीक है। स्टॉक का इसका जो इंडस्ट्री पी है वो कितना चल रहा है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि 46.6 चल रहा है, यानी ये अभी के टाइम पे अपने इंडस्ट्री पी से जो है ये काफ़ी महंगे वैल्यूएशन पे जा चुका है। इसका जो बुक वैल्यू है वो भी आप देख सकते हैं, जो कि 4.15 है। और ये कंपनी जो माइनस है डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती है। इसकी जो डिविडेंड यील्ड है 0.05% है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है, ठीक है। और इसका जो आर ओ सी ई है वो देख सकते हैं, जो कि 17.7% है, जबकि आर ओ ई जो है वो 16.8% है। ये ठीक ठाक लेवल पर बने हुए हैं। फेस वैल्यू इस कंपनी की एक है, यानी ऑलरेडी स्प्लिट दे चुकी है, आने वाले टाइम में कोई स्प्लिट नहीं देगी। और कंपनी के जो प्रमोटर है उन्होंने अपना जो कोई भी शेयर्स जो है वो प्लेस नहीं किया हुआ, जो कि बहुत अच्छा साइन है। करंट रेशियो जो इसका 2.31 है, ये हमेशा एक के ऊपर होना चाहिए, ये भी अच्छे लेवल पर बना हुआ है। और पेग रेशियो वाइज भी ये कंपनी जो है महंगी वैल्यूएशन पर जा चुकी है, ये हमेशा 1.5 के जो है नीचे रहना चाहिए, लेकिन ये यहाँ पे जो है 5.39 है, यानी काफ़ी ज़्यादा महंगे वैल्यूएशन पे शो हो रही है यहाँ पे। फ्री कैश फ्लो इसका जो है माइनस का जो है 38 करोड़ का है और इसका जो क्विक रेशियो भी अच्छा लेवल पर बना हुआ है जो कि 2.06 है, अच्छा है। इसके पास जो रिजर्व्स है वो 67 करोड़ के इसके पास रिजर्व्स हैं, जबकि इसके पास जो डेप्ट यानी कर्जा है वो 47.3 करोड़ का है और इसकी डेप्ट टू इक्विटी 0.54 है। ये हमेशा एक के नीचे होनी चाहिए जो कि यहाँ पे है, यानी अच्छी बात है, डेप्ट को लेकर कोई दिक्कत वाली बात नहीं कंपनी में। और इसमें जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो कितनी है, 60.6% बनी हुई है। और इसमें जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसमें जो प्रमोटर का जो स्टेक है वो 60.60 है, यानी कि सबसे ज़्यादा इसमें जो प्रमोटर बने हुए हैं। रिटेलर का स्टेक जो है इसमें 34.58 है और इसमें फॉरेन इंस्टीट्यूशन जो है 4.82% इनका भी स्टेक बना हुआ है। तो कंपनी में जो है प्रमोटर जो है बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में बने हुए हैं। तो यहाँ जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं इस कंपनी का नाम है servotech power system limited, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा हाई ग्रोथ की कंपनी है और अभी के टाइम जो नब्बे रुपये पे इस टाइम पे ट्रेड कर रही है। तो इस कंपनी को भी जो है आप इन्वेस्टमेंट के लिए जो है अपने रडार में रख सकते हैं, कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छी है। आज की जो हमारी दूसरी कंपनी है, यह कंपनी जो आईटी से रिलेटेड है, जो कि इस टाइम पे 158 रुपीज़ पे इस टाइम पे ट्रेड कर रही है और एक दिन में इसने जो है लगभग पाँच परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न बना के दिया, यानी आज के दिन इसने भी अपर सर्किट हिट किया हुआ है। एक महीने का इसका रिटर्न दे सकते हैं जो कि निगेटिव के चार परसेंट के हैं एक महीने में, ठीक है। वहीं एक साल का आप इसका रिटर्न दे सकते हैं जो कि इसने माइनस जो फोर्टी एट परसेंट के जो है रिटर्न बना के दिए पॉजिटिव के। और वहीं पाँच साल का इसका रिटर्न दे सकते हैं सेवन हंड्रेड नाइन्टी फाइव परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न, यानी एक साल में लगभग जो है ये एट हंड्रेड के रिटर्न मान सकते हो, यानी कि पाँच साल में जिसने नौ गुना तक पैसा कर दिया है इन्वेस्टर का, ठीक है। और इसका जो ऑल टाइम का आप देख सकते हैं जिसमें इसने जो है एक हज़ार या ग्यारह सौ परसेंट के जो है पॉजिटिव रिटर्न इसने बना के दिया है, यानी कि अगर किसी ने जो है इसमें एक लाख इन्वेस्ट किया होता तो आज वो जो है बारह लाख बन चुका होता, यानी इतने अच्छा इसने जो है रिटर्न बना के दिया हुआ है अपने इन्वेस्टर को। और इस कंपनी का जो बिजनेस भी आप देख सकते हैं, ये कंपनी जो है टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन प्रोवाइडर है जो कि डिलीवर करती है digital transformation leveraging cloud automation and data technologies को। और ये कंपनी जो है क्या क्या सर्विस प्रोवाइड कराती है वो भी आप देख सकते हैं, जिसमें ये क्लाउड सर्विस जो है ये प्रोवाइड कराती है। मैं इसको जो है ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, इसमें जो है ये सब है ये आप जो है वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा, नहीं तो वीडियो और ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है। दूसरा ये जो है क्या करती है, ये डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन जो है ये सर्विस प्रोवाइड कराती है। और ये देख सकते हैं आप इंटरप्राइज एप्लीकेशंस ये सर्विस प्रोवाइड कराती है। चौथी इसकी क्या आ गई, ये देखिए आप मैनेज्ड आईटी सर्विसेज हो गई, ठीक है। और फिर आगे एप्लीकेशन डेवलपमेंट वगैरह हो गई, ये इसकी हो गई है सर्विसेज। और इस कंपनी का जो है प्रोडक्ट प्रोफाइल भी देख सकते हैं, जिसमें ये प्रोवाइड कराते हैं दो टाइप की जो प्रोफाइल्स हैं, जो कि एक टेली इंटेलिजेंस हो गई, जिसमें कि क्या करती है ये एक जो है ए I am L जो है powered business intelligence solution provide कराती है, जो कि कन्वर्ट करता है टेली अकाउंटिंग डेटा को इनटू मीनिंगफुल बिजनेस इनसाइट्स में। और दूसरा प्रोडक्ट प्रोफाइल में आप देख सकते हैं जो कि आता है इसका जो है बाइट साइनर, और ये क्या कराता है, ये प्रोवाइड कराता है एक easy automated and secure way provide कराता है डिजिटल साइन इनवॉइसेस के लिए, लीगल डॉक्यूमेंटेशंस के लिए हो गया, टेंडर डॉक्यूमेंटेशंस के लिए हो गया, कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए, ऑर्डर्स के लिए, vouchers and other PDF documents के लिए। और इस कंपनी की जो है कुछ अलायंस भी है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे माइक्रोसॉफ्ट गोल्ड पार्टनर हो गया, माइक्रोसॉफ्ट सिल्वर पार्टनर हो गया, माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड सॉल्यूशन प्रोवाइडर हो गया, ठीक है, A W S consulting partner हो गया और एडोब सर्टिफाइड पार्टनर्स हो गया। ये सारे के सारे जो है इसके अलायंस में हैं। और कंपनी की जो एक सब्सिडरी भी है जो कि आप देख सकते हैं, जो कि कनाडा में है, जिसका नाम जो है dev infotech North America limited के नाम से है वहाँ पे एक। और इस कंपनी के जो है क्लाइंट भी आप देख सकते हैं जो कि हमारे इंटरनेशनल और डोमेस्टिक दोनों टाइप के हैं। इंटरनेशनल में आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे B M offshore and marine engineer हो गए, ठीक है, हर्षा इंजीनियर्स हो गए, ग्रूबर लॉजिस्टिक्स हो गए, ट्रेड लॉ गाइड हो गया, इन्वेस्टर स्टेट लॉ गाइड हो गया, ठीक है, अरोरा एलईडी स्पेशलिस्ट हो गया, एटॉप डेटा सॉल्यूशंस हो गया, होस्ट माई साइट ईटीसी, ये सारे जो इसके इंटरनेशनल क्लाइंट हैं। और इसके साथ साथ जो है आप डोमेस्टिक क्लाइंट भी देख सकते हैं, जैसे गवर्नमेंट ऑफ गुजरात हो गया, गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान हो गया, जी I L हो गया, G S W A N हो गया, जी ई टी सी ओ हो गया, U G V C L हो गया, जी एस एफ सी हो गया, department of science and technology हो गया, सरदार सरोवर नर्मदा निगम हो गया, ये सारे जो है इसके डोमेस्टिक क्लाइंट हैं। और इसका जो रेवेन्यू ब्रेकअप भी आप देख सकते हैं, जो कि फाइनेंशियल ईयर 2023 के हिसाब से सेल ऑफ प्रोडक्ट से इसका जो है सिक्स परसेंट आता है, जबकि सेल ऑफ सर्विस से इसका जो एटी नाइन परसेंट है, जो कि इसका मेन बिजनेस है, ठीक है। और अदर इनकम से इसका जो है फाइव परसेंट का होता है। वहीं जोग्राफिकली अगर आप देखना चाहें फाइनेंशियल ईयर 2023 का भी है ये भी, जिससे क्या होता है यूरोप से इसका जो है एक परसेंट का जनरेट होता है, अदर कंट्रीज से इसको ट्वेंटी परसेंट का जो जनरेट होता है, जबकि इंडिया से यानी सबसे ज़्यादा इसको डोमेस्टिक से जनरेट होता है, जो कि सेवेंटी नाइन परसेंट होता है। और इस कंपनी की भी ग्रोथ आप देख सकते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसकी जो सेल्स ग्रोथ देखिए 10 साल की 11 परसेंट से बढ़ रही है, 5 साल की 12 परसेंट से, 3 साल की जो 22 परसेंट से, और टी टी एम की आप देख सकते हैं जो कि कितना 41 परसेंट के हिसाब से बढ़ रही है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और ये ग्रो ही होती जा रही है, कम नहीं हो रही है। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ आप देख सकते हैं जो कि 10 साल की 24 परसेंट से बढ़ रही है, 5 साल की 4 परसेंट से, 3 साल की 27 परसेंट से, और टी टी एम यानी इस साल की जो ये थ्री डिजिट में चलेगी जो कि दो सौ इकसठ परसेंट से बढ़ रही है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी है। और वहीं इसका जो स्टॉक प्राइस सी ए जी आर है वो भी जो है अच्छा ग्रो कर रहा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इस कंपनी की जो है सेल्स भी जो है कंटिन्यूसली ग्रो होती जा रही है, जो कि 57 करोड़ से बढ़ते बढ़ते आज जो है 160 करोड़ की इसकी जो सेल्स होने लगी है। और अगर किसी भी कंपनी में जो है सेल्स अगर बढ़ रही है तो समझ लीजिए उसका बिजनेस बढ़ रहा है और काम उसका सही चल रहा है, और आने वाले टाइम में वो कंपनी जो अच्छी ग्रो करती जाएगी। और इसका जो नेट प्रॉफिट है वो भी देख सकते हैं, जो कि आप पहले देख सकते हैं जहाँ एक करोड़ हुआ करता था वहाँ जो इसको जो है दस करोड़ के जो है सीधे प्रॉफिट होने लग गए हैं। और इस कंपनी के जो फंडामेंटल भी देख सकते हैं, ये कंपनी जो एक माइक्रो कैप की कंपनी यानी बहुत छोटी कंपनी है अभी भी, ठीक, इतने ज़्यादा रिटर्न देने के बाद, जिसका जो मार्केट कैप है मात्र तीन सौ उनचास करोड़ का है। इसका जो प्राइस चल रहा है एक सौ उनसठ रुपये यानी एक सौ साठ मान सकते हैं आप, ठीक है। इसका जो हाई गया था वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव का गया था, जबकि लो गया था एट्टी वन का, ठीक है। और इसकी स्टॉक की जो पी है वो चल रही है इस टाइम पे थर्टी सेवन स्टॉक की पी, जबकि इसकी इंडस्ट्री पी कितनी चल रही है वो भी यहाँ पे जो है सेम चल रही है थर्टी सेवन पॉइंट फोर, यानी थोड़ी सी कम है, यानी सेम है उसके आसपास ही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यानी अभी महंगा नहीं हुआ है ये, ठीक है। और इसकी जो बुक वैल्यू है वो कितनी है, ट्वेंटी पॉइंट टू चल रही है। और ये जो है इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद भी जो है डिविडेंड प्रोवाइड कराती है, जो कि इसका डिविडेंड यील्ड जो है ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन परसेंट है, जो कि ठीक है, यानी छोटी कंपनी है लेकिन फिर भी डिविडेंड देती है, बहुत अच्छी बात है, कंपनी प्रॉफिटेबल है। और इसके जो आर ओ सी ई है जो आप देख सकते हैं जो कि पंद्रह पॉइंट दो है, जबकि आर ओ जो है बारह पॉइंट पाँच है। ये जो है ठीक ठाक लेवल पर बने हुए हैं। फेस वैल्यू इसकी जो पाँच है, यानी आने वाले टाइम में जो है ये स्प्लिट दे सकती है। और प्रमोटर ने जो अपने कोई भी जो शेयर्स जो है वो प्लेस नहीं रखे हैं, जो कि कंपनी के लिए बहुत ही अच्छी बात है। इसका करंट रेशियो 2.64 है, ये हमेशा एक के ऊपर होना चाहिए, जो कि यहाँ पे अच्छा लेवल बना हुआ है। पैक रेशियो वाइज ये थोड़ा महंगा शो हो रही है, ये हमेशा 1.5 के नीचे रहना चाहिए, जबकि यहाँ पे 9.16 शो हो रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा दिखा रहा है। फ्री कैश फ्लो इसके पास जो है कितना है, जो कि निगेटिव में सेवन करोड़ का इसके पास फ्री कैश फ्लो है, जो कि निगेटिव जा चुका है। और इसके पास जो रिजर्व्स हैं वो कितने हैं, थर्टी थ्री करोड़ के इस पर रिजर्व्स है, जबकि डेप्ट इसके पास जो है नाइन करोड़ का डेप्ट है, ठीक है। और इसकी जो डेप्ट इक्विटी है जीरो पॉइंट टू टू है, ये हमेशा एक के नीचे रहनी चाहिए, जो कि बहुत अच्छे लेवल बनी हुई है। और इसमें प्रमोटर होल्डिंग बहुत ही ज़्यादा शानदार है, जो कि सेवेंटी वन पॉइंट थ्री परसेंट इसमें प्रमोटर बने हुए हैं। और इस कंपनी का जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसमें जो प्रमोटर का जो स्टेक है वो सबसे ज़्यादा, और इसने जो है पिछले क्वार्टर से जो ये बढ़ाया भी है। जहां आप देख सकते हैं इससे पहले जो था वो sixty seven point four eight percent हुआ करता था प्रमोटर का स्टेक, जहां इसने बढ़ा के जो seventy one point thirty one percent कर दिया है, जो कि किसी भी कंपनी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा साइन है। इसमें जो एफ आई है वो बिल्कुल नहीं है, उन्होंने अपना सारा स्टेक निकाल दिया है। बाकी के बचा स्टेक twenty eight point sixty nine percent है वो पब्लिक के पास है। तो इसमें जो प्रमोटर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लेवल पर बने हुए और अपने जो कंपनी के शेयर्स हैं यानी उसमें जो अपने जो है वो प्रमोटर जो अपना स्टेक ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। इससे क्या साबित होता है, यानी कंपनी जो आने वाले टाइम बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करने वाली है और आने वाले टाइम बहुत ज़्यादा अच्छे रिटर्न ये दे सकती है कंपनी। और इस कंपनी का जो नाम है वो आप देख सकते हैं, जो कि नाम है dev information technology limited, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंपनी है, आईटी से रिलेटेड कंपनी है और इसका भी फ्यूचर ब्राइट है आने वाले टाइम में, जैसे अभी तक इसने जो रिटर्न बना के दिए हुए हैं। तो इस कंपनी को भी जो आप इन्वेस्टमेंट के लिए जो अपने जो है वॉच लिस्ट में ऐड करके चल सकते हैं। और ये दोनों ही कंपनियाँ जो है वो अपने इन्वेस्टमेंट के लिए जो है बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, लेकिन इनमें जो है अपनी एक बार खुद की रिसर्च जरूर करना इन्वेस्टमेंट करने से पहले, क्योंकि अगर आप बिना सोचे समझे इन्वेस्ट कर सकते हैं तो हो भी सकता है कि आपका ही पैसा है कल को कहीं डूब ना जाए, ठीक है ना। इसलिए सोच समझ के इसमें इन्वेस्ट करा करें, ठीक है। मैं कोई सेबी द्वारा रजिस्टर कोई इन्वेस्टर एडवाइज़र नहीं हूँ और मेरे द्वारा जो है ये मैंने बताया है आपको दोनों कंपनी, ये किसी भी तरीके को बाई या सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है कि मेरे कहने पर आप खरीदो ही खरीदो। मैं सिर्फ इन, जो है एजुकेशनल पर्पज़ से ये बना रहा हूँ ताकि आप किसी भी कंपनी के बारे में देख सकें कि कोई भी कंपनी अच्छी कैसे होती है, उसके क्या क्या पॉइंट उसमें देखने चाहिए, ठीक है ना। तो अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और इसको जो शेयर भी जरूर कीजिएगा और इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को, ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।